दोस्तों, एक सरिया में कितना वजन होता है, उसके पर मीटर में कितना वजन होता है, पूरी एक लेंथ में उसमें कितना वजन हो जाता है, एक छड़ की एक पीस में कितना वजन होता है, ये सब जो प्रॉब्लम है, ये सब के क्वेश्चन के आंसर आज के वीडियो हम दोस्तों देने वाले हैं। क्योंकि आम इंसान हो या एक फ्रेशर सिविल इंजीनियर हो या एक सुपरवाइजर हो, तो उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी होती है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करना होता है। उन्हीं सब प्रॉब्लम्स का आज के हम इस वीडियो में सॉल्यूशन लेके आए हैं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से एक प्यार वाला रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर अपने और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का video without waste of time. सबसे पहले देखिए आप ये टेबल पूरा हमारा फॉर्मेट बना हुआ है। हमने यहाँ पे पहले साइज लिखा हुआ है एम एम में, फिर सरिया का साइज लिखा हुआ हमने सूत में, और हमने वेट पर मीटर, सरिया का जो हमारा वेट होता है पर मीटर केजी में, और लेंथ कितनी होती है हमारी, एक लेंथ हमारी पर पीस की, ठीक है ना, लेंथ ऑफ पीस, और फिर हमने यहाँ पे लिखा वेट पर पीस, ठीक है ना, एक पीस का जो हमारा वेट आएगा सरिया का वो कितना होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं छः एम एम के लिए। तो छः एम एम का सरिया है अगर हमारा, उसको हम सूत में कन्वर्ट करें तो हमारा दो सूत का सरिया हम उसको बोलते हैं। जो नॉर्मल लैंग्वेज है या जो हमारी नेटिव लैंग्वेज में लोग अधिकतर यूज करते हैं वो हम सूत में, मिस्त्री जो होते हैं वो हमारे सूत में बात करते हैं, तो वो हमारी दो सूत का हो गया। अगर हम उसकी पर मीटर की बात करें तो पर मीटर में पॉइंट टू टू के जी हमारा वेट आता है। और उसकी लेंथ जो आती है हमारी, वो एक पीस की जो लेंथ आती है वो स्टैंडर्ड लेंथ हमारी बारह मीटर आती है। और हम फिर हम जब इस बारह मीटर का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो पर पीस का जो वेट आ जाएगा वो हमारा two point six six K G आ जाएगा। ओके, उसी के बाद अगर हम बात करें एट एम एम का सरिया है, एट एम एम का सरिया का हमारा ढाई सूत का बोलते हैं। और उसमें अगर हमारे पर मीटर की, अगर हम पर मीटर में उसका वेट की बात करें तो हमारा zero point three nine five K G होता है। और एक पीस की लेंथ हमारी बारह मीटर होती है स्टैंडर्ड लेंथ जो हमारे को मार्केट में मिलती है। और अगर हम पर पीस के वेट की बात करें तो four point seven K G. Okay दोस्तों, और अगर फिर हम बात करते हैं दस एम एम के स्टील बार के लिए, तो दस एम एम को हम बोलते हैं तीन सूत का सरिया बोलते हैं। और उसके पर के जी पर मीटर की वेट की बात करें, ठीक है ना, तो उसके हम पर मीटर की वेट की बात करें तो point six one seven K G उसके एक मीटर लेंथ में हमारा इतना वेट होता है। और बारह मीटर का स्टैंडर्ड पीस की जो लेंथ हमारी बारह मीटर आती है, वो टोटल सब हमारी बारह मीटर ही आती है। तो उसके हमारे पर पीस का जो वेट होगा वो seven point four zero K G हो जाएगा। वहीं बात करें बारह एम एम के लिए, तो बारह एम एम का जो स्टील बार है उसको हम चार सूत का सरिया बोलते हैं, जो चार सूत बोलते हैं। और उसके अगर हम पर मीटर के वेट की बात करें तो zero point eight nine K G होता है। और जो हमारे एक पीस की लेंथ आती है वो भी हमारी बारह मीटर ही आती है। तो हमारा जो वेट होगा एक पीस का, जो पर पीस का जो हमारा वेट आएगा बारह एम का, वो हमारा ten point six eight K G आएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगर हम बात करते हैं सोलह एम एम के सरिया की, तो सोलह एम एम के सरिया होगा, उसको हम, हम बोलते हैं हमारा पाँच सूत का सरिया, और उसके पर मीटर में जो वेट होता है हमारा वो one point five eight K G होता है। और अगर हम बात करें उसके लेंथ की, तो लेंथ हमारी जो होती है पीस की वो हमारी बारह मीटर होती है। और दोस्तों तो हमारा जो वेट होगा पर पीस का, तो पर पीस का हमारा वेट हो जाएगा eighteen point nine six K G. पर पीस का वेट कैसे आ रहा है, कुछ नहीं करना हमको, पर मीटर का वेट ये है उसमें मल्टीप्लाई कर देनी है बारह की, तो हमारा ये आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगर हम बात करें बीस एम एम के सरिया की, तो बीस एम एम का सरिया जो हमारा था उसको हम छः सूत का सरिया बोलते हैं, वो छः सूत का होता है। उसके पर मीटर के वेट की बात करें दोस्तों, तो पर मीटर का जो वेट होता है हमारा वो four point sorry two point four seven K G होता है। और अगर हम उसके बात करते हैं एक पीस की, तो एक पीस की लेंथ हमारी होती है बारह मीटर, और एक पीस के पर पीस का जो वेट आएगा हमारा twenty nine point six four K G आएगा। वहीं दोस्तों बात करें अगर हमारा पच्चीस एम एम के स्टील बार के लिए, तो पच्चीस एम एम को हम एट एम एम का एट सूत का बोलते हैं, आठ सूत का सरिया होता है वो। तो उसके अगर हम दोस्तों बात करते हैं पर मीटर में, पर मीटर का जो वेट होगा वो हमारा three point eight six K G होगा। और एक पीस की जो लेंथ आती है हमारी वो बारह मीटर आती है दोस्तों, तो उसके हमारे पर पीस का जो वेट आ जाएगा वो forty six point three two K G हो जाएगा। तो उसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करते हैं ट्वेंटी एट एम एम के लिए, ट्वेंटी एम एम के एट, तो हमारा वो नौ सूत का सरिया होता है, उसका नौ सूत बोलते हैं। और उसके अगर हम बात करते हैं पर मीटर में वेट की, तो पर मीटर का जो वेट होगा हमारा वो four point eight three K G होगा। और उसकी अगर हम बात करें एक पीस की लेंथ की, तो एक पीस की लेंथ हमारी बारह मीटर होती है, तो इसको इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पर पीस का वेट आ जाएगा। तो पर पीस का वेट हमारा होगा fifty seven point nine six K G. I hope आपको वीडियो क्लियर होगा दोस्तों कि हमारे पर मीटर में कैसे सरिया का वेट होता है, कैसे हमको दुकानदार हमारे को वेट निकाल के उसका बता देते हैं, कैसे इंजीनियर हमको बता देते हैं। तो कुछ नहीं होता है, ये हमारा पर वेट पर मीटर का वेट होता है, उसके साथ हमारी स्टैंडर्ड लेंथ ये आती है, तो उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा पर पीस का वेट आ जाता है। उसी के हिसाब से हम बंडल का वेट हम निकाल लेंगे जब हम खरीद के लेके आते हैं। अगर मान के चलिए दुकानदार चोरी करता है उसमें, तो आप उसको पकड़ सकते हैं, पर एक बंडल में कितने पीस हैं उन पीसों को इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो पूरे बंडल का वेट निकल जाएगा और आप उस चोरी को पकड़ सकते हैं। दोस्तों ये कहाँ से आता है उसको अगर आपको जानना है तो हम नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे उसका वीडियो बना दें कि ये कैसे कैलकुलेट होता है। उसके एक अलग से फॉर्मूला होता है कि पर मीटर का वेट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं किसी भी सरिया के लिए, तो उसका भी एक अलग से फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला कैसे आता है उसका भी एक अलग से मेथड है। तो पहले हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि फॉर्मूला कैसे होता है, कौन से फॉर्मूला यूज करके हमारा वो वेट हम निकालते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में उसको भी हम बता देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।